नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का अपनी पाठशाला पर। मैं हूं ankit avasthi, आप हैं मेरे साथ में आज के Real News and Analysis में, और जिसमें हम चर्चा करने वाले हैं देश और दुनिया की उन तमाम खबरों की जो कि आपके परीक्षा पॉइंट ऑफ व्यू से काफी महत्वपूर्ण है। भारत को अर्थशास्त्र में एक बार के लिए नोटिस करिएगा, आज के आरएनए सेशन को ही नोटिस करते हैं, फिर से शुरू करेंगे। पहला क्वेश्चन इंटरनेशनल था और सोशल मीडिया के प्रभाव के ऊपर था, नंबर एक। दूसरा जो सवाल आज आपने देखा उसके अंदर हमने स्काई रूट के बारे में, डिफेंस के बारे में और स्पेस के बारे में बात की। तीसरा जो सेशन था उसमें हमने एनवायरनमेंट के बारे में बात की। ये फोर्थ सेशन है जिसमें हम इकोनॉमिक्स के बारे में बात कर रहे हैं। आरएनए यूं ही नहीं पढ़ने वालों के लिस्ट में सबसे टॉप पर रहता है। जो सीरियस कैंडिडेट्स हैं दिन भर के अंदर जो भी खबर इधर उधर से पढ़ते हैं बस वो वैलिडेट करने आते हैं कि क्या ये खबर वाकई में महत्वपूर्ण है। मैं आपको गारंटी दे रहा हूं कि ये इतनी महत्वपूर्ण खबर है। 14 साल बाद स्टैंडर्ड एंड पुअर्स ने भारत की रेटिंग को सुधारा है। अब ये स्टैंडर्ड एंड पुअर्स क्या है, 14 साल बाद ये खबर हुई है तो इसका क्या मतलब है, सारे सेशन के अंदर चर्चा करते हैं। आइए तो मेरे प्यारे साथियों, भारत को हाल ही में रेटिंग आउटलुक के अंदर स्टैंडर्ड एंड पुअर्स ने जिस रेटिंग पर रखा हुआ था उससे सुधार दिया है। इसको ऐसे समझते हैं, जैसे आज मैं आप लोगों से बोलता हूं कि अगर आपको मेरा काम पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें, बोलता हूं। अच्छा, ऐसे ही एप्लीकेशन के ऊपर बोलते हैं हम लोग कि अगर आपको हमारा एप्लीकेशन पर कोर्स पसंद आया हो जिसमें मैंने history, geography, polity, economy complete पढ़ा रखी है, तो अगर मेरा काम पसंद आया हो तो आप उसे 5 स्टार रेट करें। सुनते हैं आप इस बात को। लेकिन आप विचार कीजिए, बहुत जगह ऐसा होता है कि आप प्रमोशन तो तगड़ा किए थे लेकिन जाकर देखे कि वहां कुछ नहीं था, तो व्यक्ति क्या करता है, कमेंट्स के साथ साथ फीडबैक में और गलतियां निकाल कर छोड़ता है कि ये ये कमियां थी आपकी। 5 स्टार तो छोड़िए, मैं आपको 1 स्टार नहीं दूंगा, मैं लाइक छोड़िए डिसलाइक करूंगा। समझ में आ रहा है? अर्थात जो ये रेटिंग देखते हैं ना आप लोग, अच्छा रेटिंग से क्या फर्क पड़ता है, कभी विचार किया? मैं आपसे क्या बोलता हूं कि आप मेरे वीडियो को लाइक क्यों करें? मैं इसलिए बोलता हूं ताकि आप जब लाइक करेंगे तो और लोगों को भी ये लगेगा कि हाँ कुछ तो है इसके अंदर जो इन्होंने अच्छा किया हुआ है, तभी लोगों ने पसंद किया होगा। भाई मैं मेहनत कर रहा हूं ये आपको तो पता है, लेकिन आप सुनने के बाद भी लाइक नहीं कर रहे, तो मैं कहता हूं यार लाइक कर दो, जितने लोग देखे हैं कम से कम उतने लोग लाइक कर देंगे तो और लोगों को लगेगा कि कुछ तो है ना इसमें। अच्छा, अब कुछ तो है इसमें, अगर ये वाली बात है तो भाई साहब उसको रिवर्स में लेके देखो, किसी देश के अंदर लाइक से क्या फायदा हुआ, दूसरा व्यक्ति देखने आता है कि सही है कि नहीं है, है ना। ऐसे ही किसी देश को भी रेटिंग की आवश्यकता होती है। जैसे एसी चल रहा है, 5 स्टार रेटिंग है कि नहीं है, ऐसे ही देश की भी रेटिंग होती है, A rating, B rating, C rating. अब सर रेटिंग दे कौन रहा है, देश को कौन रेटिंग देगा, देश का कोई एप्लीकेशन होता है क्या? बढ़िया सवाल है ये तो। और देने में किसकी हिम्मत है जो देश की रेटिंग दे सके? सबके अपने मायने दे, लोग तो सरकारों को रेटिंग देते हैं।
एज ए कंट्री विचार कीजिए कि अगर किसी देश को एज ए कंट्री रेटिंग देनी हो तो आप क्या-क्या देखेंगे उसमें। आप देखेंगे कि ये देश ग्रो ठीक से करेगा कि नहीं करेगा, इसकी सरकार के फैसले ठीक जा रहे हैं कि नहीं जा रहे हैं, इसकी जनता जो है वो बेरोजगारी की तरफ बढ़ रही है कि रोजगार की तरफ बढ़ रही है, बीमारियाँ कैसी चल रही हैं यहाँ पे, शिक्षा का स्तर क्या है, स्वास्थ्य को लेकर क्या सोचते हैं ये लोग, सैनिटेशन को लेकर क्या सोचते हैं ये लोग, अर्थव्यवस्था में इनकी पॉलिसीज का क्या योगदान है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ये शांत हैं कि अशांत हैं। इन सब चीजों को देख करके ही तो आप अंदाजा लगाओगे कि हाँ यार ये ठीक जा रहा है। तो ये ग्रेडिंग है, ए बी सी ग्रेडिंग है, ठीक है। अभी हाल ही में स्टैंडर्ड एंड पुअर्स नाम से एक कंपनी ने भारत की ग्रेडिंग को एक कदम ऊपर कर दिया है, मतलब जहाँ थी उससे ऊपर चढ़ा दिया है, रेटिंग को ऊपर कर दिया है। और यह भी कहा है अगले दो सालों में एक कदम और ऊपर चढ़ाएँगे, दो साल और रुक जाइए, दो साल बाद हम इसको और ऊपर चढ़ाएँगे। आप कहेंगे क्या फर्क पड़ गया इस बात का? अब फर्क पड़ता है, चलिए देखते हैं। चौदह साल बाद ऐसा हुआ है कि भारत को उस फर्म ने रेटिंग में ऊपर नाम दिया है। आप कहेंगे अच्छा, तो इसका मतलब इंडिया से बड़ा हो गया वो फर्म। <laughs> तो इसको ऐसे समझिए, मैं पहले जब सेशन पढ़ाता था, मेरे पुराने स्टूडेंट होंगे तो वो जानते होंगे, मैं बोलता था तीन बड़ी अम्माएँ हैं दुनिया के अंदर। अम्मा बोलता हूं दादियों को मैं। कभी गाँव में अगर आप रहे हो तो गाँव के अंदर एक कल्चर होता है, बड़ा फेमस कल्चर होता है। क्या कल्चर होता है साहब? आप किसी नुक्कड़ चौराहे पर बैठे हो तो गाँव के अंदर जो दादियाँ होती हैं ना, उन दादियों का सिस्टम ये होता है कि वो बैठ करके कहीं बात कर रही हैं, आप गए, आपको उस गाँव के अंदर कोई रिश्ता करना है, किसी लड़के के बारे में, किसी लड़की के बारे में जानकारी जुटानी है, आप पहुँचे तो अम्मा रास्ते में मिल गई। हाँ बेटा कहाँ जा रहे हो? बोले अम्मा लड़की देखने आए थे। कौन से घर में जा रहे हो? बोले उस घर में जा रहे हो। अब अम्मा जानती तो है कि तुम कहाँ जा रहे हो, लेकिन अम्मा तुमको वहीं पर सेट कर दे ये कह करके कि तुम जा तो रहे हो यार, लेकिन ना ठीक नहीं है थोड़ा सा सिस्टम। अच्छा उनके जा रहे हो कि जिनके ये हुआ था? अच्छा अच्छा उनके जा रहे हो कि जहाँ जिनके लड़ाई हुई थी? अच्छा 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 जिनके पत्थर चल गए थे। अच्छा उनके जा रहे हो क्या जिनके घर में चोरी हो गई थी, या वो जो चोरी के केस में अंदर चले गए थे? अच्छा उनके जा रहे हो जो दारू पीते हैं? अगर कोई आपको इतने <laughs> ऐसे बोल दे तो आप जाते जाते दिमाग में खिन्नता ले आएँगे। ऐसी ही तीन बड़ी अम्माएँ हैं दुनिया में जो अर्थशास्त्र के नाम पर खेल खेलती हैं। किनके सामने खेल खेलती हैं? देखो इंडिया के अंदर अगर किसी को पैसा लगाना है, भाई फंडिंग करनी है ना इंडिया के अंदर, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट अगर आपको करना है, प्रत्यक्ष भारत प्रत्यक्ष निवेश करना है, तो प्रत्यक्ष निवेश के लिए आपको किसी की रिकमेंडेशन चाहिए कि सर मैं इस देश में पैसा लगाऊँ कि नहीं। इसको और आसान करते हैं, एफडीआई के लिए अम्माओं का रोल बताते हैं। अगर मान लीजिए कि आपसे कहा जाए कि कोई कम, कोई आ, वो है कॉलोनी है जहां पर प्लॉट आ रखे हैं, आप जाकर वहां प्लॉट खरीद लो। आप प्लॉट खरीदने से पहले चार लोगों से पूछते हैं, यार मुझे उस कॉलोनी में प्लॉट लेना चाहिए कि नहीं, भविष्य में प्लॉट की कीमत बढ़ेगी कि नहीं। तो आप किससे पूछेंगे? जिसकी कोई वैल्यू हो। आप किसी फर्म से पूछेंगे, किसी बड़े आदमी से पूछेंगे जिसको प्रॉपर्टी में बड़ा नॉलेज हो। तो ऐसे ही अमेरिका की तीन बड़ी एजेंसीज हैं अर्थशास्त्र के लिए, रेटिंग एजेंसीज हैं जो फाइनेंस को लेकर काम करती हैं। इनमें से एक का नाम है स्टैंडर्ड एंड पुअर्स, दूसरे का नाम है फिच और तीसरे का नाम है मूडीज। ये दुनिया भर के देशों का इन्वेस्टमेंट के लिए प्लान डिटेल बताती हैं कि देखिए अगर आपको उस देश में निवेश करने जाना है तो देखिए उस देश के अंदर ये तो चैलेंजेस हैं और ये संभावनाएं हैं, और ये प्रॉपर रिपोर्ट कार्ड बनाकर देती हैं। अर्थात सोचिए, यदि ये किसी का मुंह दिखाई कर दें कि हाँ भाई लाजवाब है, अगर लाजवाब है इतना बोल दें तो आप सोचकर देखिए आप कितना लालायित हो जाएंगे कि यार इसने कह दिया है कि ऐसा हो। और, और इसको थोड़ा बड़ा करके समझते हैं। आप अपने ऊपर आप लेके, आप किसी कोचिंग में एडमिशन लेने जाते हैं, कोचिंगें तो बहुत सारी खुली हैं, टीचर्स तो बहुत सारे पढ़ा रहे हैं, फिर किसी एक ही जगह की कोचिंग में क्यों जाते हैं आप? आंसर, उसके बारे में किसी सेलेक्टेड भैया ने कहा है कि वहां जाओगे बहुत बढ़िया पढ़ाते हैं, समय पर सिलेबस खत्म कराते हैं। अपनी पाठशाला का हमारा कोई पेड प्रमोशन नहीं होता। हमारा जो एप्लीकेशन है ना, जिसपे जो हमारे कोर्सेज हैं, उसका कोई पेड प्रमोशन कहीं नहीं मिलेगा आपको, कोई एक पैसा खर्च नहीं किया, कोई विज्ञापन नहीं किया। बस मैं मेरी क्लास के अंदर बोलता हूं कि आपसे भैया क्लास चाहिए तो ले लेना। उसके बावजूद भी लाखों की संख्या में लोग वहां पर क्यों पढ़ रहे हैं? रीजन, जो पढ़ लिया वो दूसरे को बोलता है कि भाई साल भर में बोला था कोर्स खत्म कराएंगे, छह महीने में कोर्स खत्म करा के रिवीजन और करा दिया। बोला था एक बार कोर्स खत्म कराएंगे, दो बार कोर्स खत्म करवा दिया सेम प्राइस में। यानी यहां कहा जाता है उससे ज्यादा मिलता है। अब जब आप ये वाली बात किसी को बोलोगे तो बोलोगे तो दूसरा आदमी तो स्वाभाविक रूप से सोचेगा ना कि उसे भी पढ़ना है तो चलो पढ़ते हैं, कहां पढ़ेंगे। अपनी पाठशाला में हमें आप सबका प्यार क्यों मिला, इसके पीछे का केवल इतना सा कारण है कि हम लोगों ने जो प्रॉमिस किया, ऑनलाइन की चुनौतियों को हमने देखा कि यार ये लोग जो है ना कहते हैं वो करते नहीं है, हम उल्टा करेंगे, कहेंगे उससे ज्यादा करेंगे। हमारे बैचेस में दो दो बार सब्जेक्ट पढ़ा दिया गया है, रिवीजन चला दिया गया है, कोर्स पढ़ते रहो भाई, और इतने किफायती कीमतों पर रखा गया है तो बच्चे भर भर के उसको पढ़ रहे हैं। इसी प्रकार से कोई देश के बारे में कोई व्यक्ति, कोई कंपनी बोल दे अरे यार एक नंबर है, कर दो इन्वेस्टमेंट, तो आएगा भर भर के इन्वेस्टमेंट। और कोई पहले कहता था, बोल भाई साहब पिछली बार तो आप कह रहे थे ठीक नहीं था, अब की क्या, अरे यार सुधार लिया उनने।
तो ऐसे ही स्टैंडर्ड एंड पुअर्स ने इंडिया की इमेज को सुधार दिया है। अब आ गई बात समझ में? अब चले इस पर, अब तो कोई दिक्कत बची नहीं। अब भूमिका मैं पूरी तरह से बना चुका हूं, अब आप इसको कितना अच्छे से समझ पाते हैं आपके ऊपर है, ठीक है। चलिए तो देखो भाई, 14 साल के अंदर यह हुआ है। India win Standard and Poor's rating outlook boost day before voting ends. अब एक तारीख को तो चुनाव होने हैं, उससे पहले इसने निकाला है। स्टैंडर्ड एंड पुअर्स नाम की कंपनी है, अमेरिका बेस्ड कंपनी है और इसका मुख्यालय जो है ना वो न्यूयॉर्क के अंदर है। स्टैंडर्ड एंड पुअर्स ग्लोबल के नाम से जानी जाती है। तीन बड़ी अम्माएं, फिच, मूडीज और स्टैंडर्ड पुअर्स, ये दुनिया का ऐसे ही नक्शा बिगाड़ती हैं और बनाती हैं। लेकिन हाँ, ये रिसर्च भी करती हैं, ऐसा नहीं है कि ये इस तरह से सीधा निकाल करके दे दें, ठीक है। किसी देश की क्रेडिट वर्दिंगनेस निकाल कर देती हैं कि कोई देश किस तरह से आगे चल रहा है, क्या कर रहा है, ये सब फैक्टर्स को देखकर चलते हैं। इन्होंने भारत की इमेज को बीबीबी से उठा करके एक कदम माइनस से प्लस की तरफ डाल दिया है और इनने कहा है कि अगले दो साल में हम इस रेटिंग को और बढ़ाएंगे। यहां पर थे हम लोग और यहां से इन्होंने इस श्रेणी में हमें पहुंचा दिया है, बीबीबी माइनस से बीबीबी प्लस में पहुंच, न्यूट्रल में पहुंचा दिया है और कहा है कि अभी दो साल और हम देखेंगे और उसके बाद में हम इसको ऊपर लेकर जा सकते हैं। अब आप सोचकर देखिए कि ये कंपनीज जब हमको रेटिंग देती हैं तो इनकी रेटिंग में इंडिया की रेटिंग को ऊपर ले जाना है, यही हमारा टास्क है। आप सोचिए अच्छा क्या होता होगा। ऑब्वियस सी बात है, वो देश अच्छे होते होंगे जहां फाइनेंशियल इतनी अच्छी होती होंगी। चाइना जो है ना वो इस जगह पर एग्जिस्ट करता है ए प्लस कैटेगरी के अंदर। चाइना हमसे कितने कदम ऊपर है, हम अभी यहां पर हैं तो एक दो तीन, तो अगली बार हो सकता है दो साल में हमको ये लोग यहां पहुंचा दें तो हम इससे ऊपर निकल, मतलब और थोड़ा नजदीक पहुंच जाएंगे। अर्थात जहां सरकारी नीतियां, जहां इंफ्रास्ट्रक्चर, जहां पर लोगों के लिए रोजगार के अवसर, जहां पर सरकार की पॉलिसीज में स्थिरता दिखती है, वहां पर ये नीतियां आगे चढ़ती हैं। सोचिए चौदह साल बाद इसने हमारा लेवल यहां से निकाल के यहां लिया है। इससे नीचे अगर रखते हैं तो फिर इन्वेस्टमेंट के लिए रिकमेंड ही नहीं करते ये लोग। अब यहां पर इसने कहा है, इसका मतलब इन्वेस्टमेंट, इसका डायरेक्ट सा सीधा सा अर्थ यह है कि हमारे यहां पर इसकी वजह से इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा। बाकी इन्होंने कहा है कि भारत की मॉनेटरी और फिस्कल पॉलिसीज बढ़िया चल रही हैं। मॉनेटरी पॉलिसी जिसके आधार पर बैंक डिसाइड करती है कितना रेपो रेट रखना है, रिवर्स रेपो रेट रखना है, कितनी महंगाई को रखना है, ये सब चीजें वहां से डिसाइड की जाती हैं। ऐसे ही फिस्कल पॉलिसीज, फिस्कल पॉलिसीज के अंदर सरकार का रेवेन्यू कलेक्शन कहां होगा, खर्चे कहां होंगे, इन सब चीजों पर इसने प्रॉपर तरीके से रिसर्च की है। मतलब ये प्रॉपर तरीके से ये भी देखा है कि इंडिया की जीडीपी ग्रोथ किस तरह से चल रही है, अनएम्प्लॉयमेंट रेट क्या है, डेफिसिट वर्तमान में क्या है, फिस्कल डेफिसिट, ये सारे टर्म्स है ना मैंने इकोनॉमिक्स में डिटेल में समझाए हुए हैं। मतलब ये जितनी भी चीजें हैं ना, जो हमारा इकोनॉमिक्स का फाउंडेशन बैच है, बाय द वे मैं ये भी बता दूं कि मैं प्लानिंग कर रहा हूं कि एनसीईआरटी का एक यूपीएससी के लिए फाउंडेशन बैच लाया जाए और वो नेवर बिफोर ऑफर टाइप से हो, मतलब आज तक किसी ने ऐसी एनसीईआरटी ना पढ़ी हो, ऐसी प्लानिंग मेरी चल रही है। मैं डेमो उसका दिखाऊंगा आप लोगों को, एक बार तैयारी पूरी हो जाए फिर आप उसको देखिएगा और फिर मानिएगा कि ये क्या प्रोडक्ट निकल कर आ रहा है एनसीईआरटी। और उसमें हम फिर ज्योग्राफी से शुरुआत करेंगे। तो फिलहाल के लिए जो फाउंडेशन बैच के विद्यार्थी हैं वो तब तक अपना फाउंडेशन मजबूत कर लें कि current account deficit, fiscal deficit, ये सब चीजें मैंने अच्छे से समझाई हुई हैं। और फिलहाल के लिए आप इतना सा समझ लीजिए कि सर जी जीडीपी को देखकर, इन सभी फैक्टर्स को देखकर जो प्रोग्रेसिव हैं इन्हें देखकर के इसने हमारे आउटलुक को ऊपर चढ़ाया, क्योंकि हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ अच्छी चल रही है, गवर्नमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर पर बहुत अच्छा खर्च कर रही है। मैंने पहले भी एक वीडियो डाला है थोड़े दिन पहले भी कि सरकार के बजट का लगभग 22% हम लोग इंफ्रास्ट्रक्चर पर खर्च कर रहे हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर पर खर्च करते समय बहुत से लोग एक लाइन बोलते हैं इंडिया का कर्ज 3 गुना हो गया। खर्चा अगर, जैसे आपसे अगर पूछा जाए कि आपने घर लोन लेके बनाया या फिर शादी बच्चे की लोन लेकर की, तो कौन सा लोन अच्छा माना जाता है? तो कहा जाता है घर अगर लोन लेके बनाया तो अच्छा है। क्यों? क्योंकि एक दिन उसकी वैल्यू और बढ़ जाएगी। शादी तो कंज्यूमेबल अफेयर था ना, जो खत्म हो गया, आगे आपका पैसा तो चुकाने के लिए जिम्मेदारियां तो बढ़ गई, लेकिन कोई असेट वैल्यू नहीं बढ़ी। अर्थात अगर आपने कोई भी कैपिटल इन्वेस्टमेंट किया है जिससे कोई आपने टेंजिबल गुड विकसित कर लिया या इंटेंजिबल गुड विकसित कर लिया जिससे कि भविष्य में आप कीमत वसूल सकते हैं, तो वो कैपिटल इन्वेस्टमेंट के अंदर कंसीडर किया जाता है। तो कैपिटल इन्वेस्टमेंट जितने भी भारत में हो रहे हैं इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर, उन्हें इसने बहुत सकारात्मक रूप से लिया है कि भाई भारत के अंदर जितनी भी रोड्स बन रही हैं, शिप लेन्स बन रही हैं, एयरपोर्ट बन रहे हैं, अस्पताल बन रहे हैं, इनकी वजह से जो आने वाला समय है वो बहुत तेजी से, जैसे हम सोलर पावर में बहुत अच्छा कर रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर में एक्सप्रेस हाईवेज में बहुत अच्छा कर रहे हैं, हम अपने सरकारी पोर्ट्स तो चला ही रहे हैं, प्राइवेट पोर्ट्स भी बहुत अच्छे से चला रहे हैं। इन सब चीज़ों की वजह से फिर सरकार की नीतियों में स्थिरता है, लगातार 10 साल तक एक ही सरकार रह गई है। ऐसी स्थिति में फिस्कल कंसोलिडेशन है कि हमारी जो जीडीपी ग्रोथ है ना, उसके साथ में जो हमारी राजकोषीय जो जिम्मेदारी है वो फिक्स तरीके से आगे बढ़ रही है, और जो घाटा है हमारा फिस्कल जो डेफिसिट है उसको हम लोग कंट्रोल करके निरंतर कैपिटल इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर खर्च करके आगे बढ़ रहे हैं। तो इस प्रकार से इन्होंने हमारे ऊपर अपना भरोसा जताया है, जिस पर कि जो हमारी वित्त मंत्री हैं उन्होंने भी अपनी तरफ से बात बोली है। और संजीव सान्याल जी, ये वही वाले संजीव सान्याल जी हैं जो यूपीएससी पर बयान दिए थे, उन्होंने भी इसको बहुत अच्छा बताया क्योंकि इकोनॉमिक एडवाइजरी बोर्ड में है ये, ठीक है ना। तो इसकी वजह से फायदे क्या होंगे, और ये रैंकिंग सुधरेगी तो हमारी बैंक की रेट सुधरेगी, कॉर्पोरेट एंटिटीज आएंगी, इन्वेस्टमेंट आएगा जी, कुल मिलाकर बात यह है। तो एस एंड पुअर्स आने वाले 2 साल में फिर से एक बार हमको रिव्यू करके जवाब देगी। हाँ, चैलेंजेस भी हैं, फिस्कल डेफिसिट का जो हमारा घाटा है उसको कैसे मैनेज करना है, पॉलिटिकल कमिटमेंट्स को कैसे पूरा करना है, दुनिया को लेकर के हमारा क्या नजरिया है, ये सारी बातें भी यहां पर पूछने योग्य हैं। ठीक है साहब, एक क्वेश्चन है स्टैंडर्ड एंड पुअर्स से लेकर के कि इसका मुख्यालय कहाँ है, तो आप इसका जवाब दे सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, अपने साथियों से जरूर साझा करें। वीडियो में इतने लोग प्रेजेंट थे, लाइक कुछ ही संख्या में है, तो इतना तो कष्ट कर ही सकते हैं। साथियों से जरूर सब्सक्राइब कराएं। साथियों, होता क्या है ना, एक बहुत अच्छी बात बताता हूं मैं आपको।
अपने केस में बहुत से लोग जो अपन से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं वो अपने वीडियोस को अलग अलग प्रकार से कहीं स्पैम करते हैं, कोई रिपोर्ट करता है, कोई डिसलाइक करता है, ताकि हम लोग ग्रो ना हों। हम लोग ग्रो ना हो तो ये आपके समझ में आने वाली बात है कि कौन लोग ऐसे होते हैं जो ऐसा चाहते हैं, जिन्हें हमारी तरीके, हमारा जो विचार, हमारा तरीका ये पसंद नहीं आता। बहुत से लोग होते हैं, हर आदमी से हर आदमी खुश नहीं हो सकता। ऐसी स्थिति में ये आप अपनी नैतिक जिम्मेदारी बना लें, क्योंकि यूट्यूब लाइक डिसलाइक देखता चलता है। तो आप में से जो लोग लाइक को भी समझते हैं कि नहीं मेरे, मैं एहसान करूंगा इस आदमी के ऊपर, ठीक है, एक दिन ये गतिविधियां स्वतः ही रुक जाएंगी ऑटोमेटिक। जब हमें भी इस चीज़ का प्रोत्साहन नहीं मिलेगा। मैं दो घंटे नॉन स्टॉप आपके सामने रोजाना सुबह बोलता हूं, आठ घंटे कंटेंट बनाने के लिए बैठता हूं, टीम काम करती है, सब बनकर आता है, इतना पैसा, इतना इन्वेस्टमेंट लगता है, और उसके बाद आपसे अपेक्षा के लिए भी ये रिक्वेस्ट करनी पड़ती है कि यार सब्सक्राइब कर देना, यार लाइक कर देना, यार शेयर कर देना। तो अंदर से ऐसा लगता है कि मैं कह क्यों रहा हूं, मतलब लिटरली स्पीकिंग। लेकिन ठीक है, हम में हो सकता है इस तरह का भाव आ गया हो कि नहीं साहब हमसे कहोगे नहीं तब तक हमें याद नहीं रहता, लेकिन आप में इतनी इंसानियत है ये मुझे ज्ञात है, बस उसे याद दिलाने के लिए मुझे कहना पड़ता है। और उसको इसलिए भी समझकर आप करें क्योंकि आपको ये पता हो कि कोई और आपके इस तरह के ना करने पर अपने तरीके से उस काम को वो दूसरी तरह में ले जा रहा है, क्योंकि दुनिया में <laughs> आपको भी पता है कि खुश होने वाले लोग कितने होते हैं। ठीक है, चलिए फिलहाल के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखें। बाकी ये पूरा कंटेंट आपको अपनी पाठशाला डॉट कॉम पर मिल जाएगा। हमारी जो एप्लीकेशन है अपनी पाठशाला की, उस पर आप हमारा जाके ये कोर्स जरूर चेक करिए और जाकर इसे एक्सेस कर लीजिए। अपना ख्याल रखें, बड़ों का सम्मान करें, छोटों को प्यार दें, अपना व्यक्तित्व इस प्रकार से विकसित करें कि महिलाएं आपके साथ सुरक्षित और सम्मानित महसूस करें। धन्यवाद।